हेलो एवरीवन, मैं दीपा आपका स्वागत करती हूँ अपने channel Baag Bagicha passion and creation में, जहाँ हम बात करते हैं पेड़ पौधों की और किसी क्रिएटिविटी की। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और मेरा वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो जल्दी से मेरे चैनल को SUBSCRIBE कर लें और बेल आइकन भी प्रेस कर दें ताकि जब भी मैं कोई वीडियो लेकर आऊँ तो आप उसे मिस ना करें। विंटर्स तो चले गए हैं और समर इतनी आ गया है कि समझ ही नहीं आ रहा है कि कौन से प्लांट को कैसे सेव करें, कितनी जल्दी सेव करें, टाइम बहुत जल्दी से निकल रहा है। तो आज का वीडियो हमारा है कि हम Kalanchoe को कैसे सेव करें और उसके स्पेंट फ्लावर को कैसे हटाएं, क्योंकि Kalanchoe एक हार्डी प्लांट है, पूरे साल आपके गार्डन में बना रहता है और एक बार Kalanchoe आप लगा लेते हैं फिर आप उसको अपने आप से ही propogate करते रहिए तो ये सालों साल आपके गार्डन में बना रहता है। अभी गार्डन में इतने सारे काम हैं कि हम सीड भी प्रिजर्व कर रहे हैं, कटिंग्स भी लगा रहे हैं और जो हमारे जो फ्लावर्स स्पेंड हो चुके हैं उनको अगर हम रख सकते हैं, कुछ नए प्लांट्स भी अपने गार्डन में ऐड कर रहे हैं। जो विंटर्स फ्लावरिंग प्लांट थे वो अगर स्पेंड हो गए हैं, सारे प्लांट स्पेंड हो गए हैं तो उनको हटाकर नए भी प्लांट हम उसमें लगा रहे हैं, तो काम बहुत ज़्यादा है। तो चलिए जल्दी से आज हम इस Kalanchoe या Kalanchoe का भी ट्रीटमेंट कर लेते हैं और इसको पूरे समर के लिए बचा कर रखेंगे और नेक्स्ट टाइम इसी से बहुत सारी कटिंग्स तैयार करेंगे और आगे के लिए इसको सेव कर लेंगे। अगर आपकी फ्लावरिंग लेट हुई है तो अभी फ्लावर्स छोड़ दीजिए, फ्लावर्स हैं और आप देख सकते हैं यहाँ पर कुछ फ्लावर्स हैं और जो स्पेंड फ्लावर है उनकी संख्या बहुत ज़्यादा है, जो देखने में उतना खूबसूरत नहीं लगता है। इसकी फ्लावरिंग ऐसे होती है, इसमें एक लंबा सा स्टेम निकलता है, उसके ऊपर फ्लावरिंग होती है। तो जब भी हम कट करेंगे तो हम इसको सिर्फ फ्लावरिंग वाले पार्ट को कट नहीं करेंगे, बल्कि वो स्टेम वाला पार्ट कट करेंगे ताकि जो हमारा प्लांट है वो देखने में सुंदर लगे और उसमें लंबी लंबी लगी लगी स्टेम्स भी नज़र ना आए। कटिंग करने के लिए आप सीजर या प्रूनर कुछ भी ले सकते हैं, क्योंकि बहुत ज़्यादा हार्ड तो इसकी जो स्टेम्स होती हैं वो नहीं होंगी। तो फटाफट से हम इसको कट कर लेते हैं और अपने प्लांट को शेप भी दे देते हैं। आपको ध्यान रखना है कि अगर फ्लावरिंग अभी हो रही है या बड्स बन रही हैं तो इसको कटिंग के लिए थोड़ा डिले कर दें। अगर फ्लावरिंग हो चुकी है और सारे प्लांट जो सारे फ्लावर्स हैं वो स्पेंड हो चुके हैं ऑलमोस्ट, तब आप इसकी कटिंग कर दें। आप देख लीजिए यहाँ पर स्क्रीन पर अच्छे से, जैसे मैं कटिंग कर रही हूँ सेम वैसे ही आपको फॉलो करना है। अगर अभी तक नहीं किया है तो ये बेस्ट टाइम है, अभी इसको कर लीजिए, अदरवाइज बहुत लेट हो जाएगा। और ये जो प्लांटर है, क्योंकि अभी इसमें कुछ होना तो है नहीं, फ्लावरिंग तो हो ही चुकी है, तो बस आपका ये प्लांट भी अब अच्छा सा लगेगा, आप इसको जल्दी से कर लें। और अगर आपके फ्लावर स्पेंड हो चुके हैं और आप इसको कर चुके हैं तो बहुत ही अच्छी बात है। तो चलिए जल्दी से जो जो फ्लावरिंग स्टेम्स निकली हुई है, फ्लोर स्टेम निकली हुई है, उसको फटाफट से काट लेते हैं। एक चीज़ का ध्यान रखिएगा कि इसको ऊपर से काटते वक्त ध्यान रखना है आपको, इसकी दो जो पत्तियां हैं ना इस फ्लोरिंग स्टिंग के नीचे, उन दो पत्तियों को भी आपको काट देना है। उससे आपका जो प्लांट है वो बहुत ही अच्छा दिखेगा और नेक्स्ट टाइम वहां से बहुत ही अच्छी ग्रोथ भी निकलेगी।
यानी कहने का मतलब यह है कि जो पूरी की पूरी डंडी है ना जिसपे फ्लावर लगा हुआ है, वो आपको पूरा काट के हटा देना है। बात करूँ मैं इस प्लांट की कैलंकोई या कैलंचू की, तो ये इतना अच्छा प्लांट होता है कि अगर आप इसको लीव से भी प्रोपोगेट करोगे ना तो बहुत ही आसानी से ये लीव से भी प्रोपोगेट हो जाता है। अगर आपको कहीं से इसकी एक भी डंडी मिल जाती है ना तो आप उसको ले आइए। और आपको बता दूं, ये जो मेरा प्लांट लगा हुआ है ये भी मैंने अपने मामा के घर से कटिंग ली थी, वहीं से वो प्लांट बनाया है। और आप देख सकते हैं कितना हेल्दी, कितना बढ़िया प्लांट है। और इसकी जो पत्तियां हैं उसको मैंने propogate किया है, उसका रिजल्ट भी मैं आपको जल्दी ही दिखाऊंगी, उस पर भी मैं वीडियो बनाऊंगी। और आप देख सकते हैं अब ये प्लांटर कैसा लग रहा है। यानी अगर आप ये मत सोचें कि अगर आपके स्पेंट फ्लावर हैं उनको लगा रहने से कोई फ़ायदा नहीं है, जब तक वो पेड़ पर रहेंगे आपके प्लांट की एनर्जी खींचते रहेंगे। और देखिए कितने ढेर सारों सारे फ्लावर्स मैंने कट किए हैं, एक ही प्लांटर में लगे हुए थे इतने ढेर सारे प्लांट। मेरे पास तो ये देसी Kalanchoe की वैरायटी है, अगर आपके पास हाइब्रिड है तो हाइब्रिड के भी अगर फ्लावर स्पेंट हो चुके हैं तो आप उसे भी हटा दीजिए और अपने जो प्लांटर है उनको क्लीन कर लीजिए। उसके बाद मैं आपको बताऊं कि ये जो प्लांटर है आपको ऐसी जगह प्लेस करना है जहां इसको सारे दिन की धूप नहीं लगे, बल्कि इसको सिर्फ एक डेढ़ घंटे की ही धूप लगे। यानी इसको ऐसी एरिया में प्लेस कीजिए जहां ब्राइट लाइट आती रहे, सन हल्का फुल्का आता रहे। लेकिन अगर आप इसको बहुत ज़्यादा धूप में शिफ्ट कर देंगे तो आपका ये प्लांट अपनी इसकी पत्तियां बर्न होनी स्टार्ट हो जाएंगी और शायद आप प्लांट को खो भी दें। बहुत ज़्यादा ओवर वाटरिंग नहीं करनी है इसकी। आप इस प्लांट को अगर प्लेस करेंगे छायादार स्थान पर तो आप वहाँ पर उसको इसकी मिट्टी चेक करके ही वाटरिंग करें, जितनी ज़रूरत है उतनी ही आप इसको वाटरिंग करें। बहुत ज़्यादा सोगी नहीं करना है और आप ध्यान रखिए इसकी मिट्टी भी बहुत ज़्यादा सूखी नहीं होनी चाहिए। जो इसके वॉर्न पार्ट है यानी कटिंग वाले पार्ट है उसको सील कर दीजिए, चाहे फंगीसाइड से कर दीजिए, चाहे नेल पेंट से कर दीजिए। अगर वीडियो पसंद आया है तो उसे लाइक शेयर कमेंट करना बिल्कुल भी ना भूलें। चैनल पर नए हैं तो चैनल को SUBSCRIBE भी कर दें। अभी तक social media पर मुझे फॉलो नहीं किया है तो Instagram और facebook पर मुझे फॉलो कर लें, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है।